हेलो गाइज, कैसे हैं आप सबी? I hope सब अच्छे होंगे, सब बिल्कुल ठीक भी होंगे कल था जन्मास्टरमी और मैंने जन्मास्टरमी का तेवार मनाया है मैंने बिल्कुल सिंपल सरल तरीके से कानाजी को भोग लगाया है, मैंने मखाने की सेर किया है वीडियो पसंद देता वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेश करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें जिस तरह आप लोगोंने मेरा सपोर्ट है मेरा होसला बहुत ही बाढ़ तो सबसे पहले मैंने यहां पर एक थाली में भोग सजाया है इस तरह सारे कटोरियों में तो मैंने चैना, साबुदाना खीर, मखाने की पंजरी, बतासे, गूड, आचमन, नर्य लड़ू, बेशन लड़ू, बेड़ा, मेसरी, चावल यह सारे मैंने एक थाली में सजा दिय है इस तरीके से और फिर मैं ऐसे छोटे वाले कटोरे में मैं तील, चंदन, जनेव, रोली और इस वाले थाली में मैंने सारे फल सजा करके रखे हुए हैं काना जी के लिए वांसुरी, खीरा, यहां पर खीरा सबसे ज़्यादा जरूरी होता है इस वाले पुजे में और यह सब सारे मैंने तयारी करके रखे हैं यहां पर मैंने कृष्णराधा की एक फोटो रखी है और यह चोटे से काना जी की मूर्ती मैंने रखे हैं तो बस सबसे पहले यहां पर काना जी को कटोरी में रखके और इनको अशनान करवाना है तो यहां पर पंचामृत से इन अशना करवाना है तो पहले मैं यहां पर दूद डाल रही हूँ फिर मैं इसमें दही डालूंगी फिर मैं यहां पर मधू डाल रही हूँ फिर घी और थोड़ा सा सक्कर फिर थोड़ा सा इसे मिला दें मिला करके ऐसे फिर पानी स्रिस्नान करवाना है गंगा जल्ले रिस्नान करवाने के अगुदिधावाद भीवलके कपडे से अच्छे से पोच कर, पिर इन्हें आसन गरहन करवाना है, मैंने इस तरह का एक चौकी लिया है, उसमें मैंने पीला वर्स्तर लगाया है, फिर मैं उने आसन गरहन करवा दी, अब फिर मैं इसमें लगा रहे हूं, चन्दन, फिर तुल और ये पीला चुन्री मैं उपर से डाल रही हूँ क्योंकि बहुत हमारे छोटे से कानाजी है तो उनमें वस्तर नहीं आ पाएगा इसलिए मैं यहां से उपर में पीले कलर की चुन्नी लगा दे रही हूँ और ये मैंने गंगाजल से सब कुछ पवित्र कर लिया है और फिर मैं यहां पे कलस बठा रही हूँ तो कलस में मैंने डाला है पानी एक सुपाड़ी एक सिक्का काला तिल चावल और एक फूल और फिर मैंने पांच बेल पत्र लिया है उसे इस तरह लगा करके फिर मौली कलस में बांध करके नारियल में पांच टीका लगा करके रोली से और फिर मैंने नारियल को रखा है ऐसे उपर में आप देख सकते हैं फ्रेंड्स तो बस इस तरह इसे रख दे और फिर मैंने गंगाजल फूल बिल पत्र लेके पहले कन्हिया का आवाहन किया है अपना नाम अपना गौतर लेके संकल्प किया है और फिर मैं छढ़ा दी और फिर मैंने ये सारे फूल, बिलपत्र, फल वगाईरा सारे मैं इस चौकी पर चढ़ा दूँगी और ये सारे चीजें छढ़ाने के बाद मैंने यहां पे पंचामृत बनाया है तो थोड़ा सा दूद, थोड सा घी और थोड़ा सा चीनी इन सब ची ये पांच चीजे डाल कर मैंने यहाँ पर ये पंचामडित बनाया है फिर तुलसी पत्ता डाल कर और ये जो मैंने प्रशाद सजाया है उस वाली थाली में मैं इसे भी रख दे रही हूँ इसी तरीके से और ये कानाजी को मैंने बासुरी अर्पन किया है और ये सब चीजे अर्पन करने के बाद मैंने ग्यारा तुलसी के पत्ते लेकर फिर मैंने कृष्णाई नमा कजाब किया है और फिर ये मैंने सारे फल रख दिये है और इस तरह से भोग वाली ठाली को फिर ऐसे पांच बार सटा कर फिर इसे रख दें फ्रेंड्स ये मैंने आप अपने तरीके बताए हैं जैसे मैं आप पूजा करती हूँ वह मैंने आपके साथ सेयर किया है आप किस तरह करते हैं अगर इसमें कोई मिस्टेक है तो प्लीज आप कमेंट करके ज़रूर बताईएगा तो फिर इस तरह जल घुमा कर तीन बार और फिर ये आजमन करते हैं और फिर मैं यहाँ पे कर लूँगी आरती फिर आरती कानह जी को लगाने के बाद फिर मैं सारे घर में आरती घुमा कर फिर सबको मैंने आरती दिखा दिया था और इस तरीके से आप आर्ती लगा ले धूप, दीप, अगरबती, कपूर दिखा लगा कर फिर आर्ती लगा ले और आर्ती लगाने के बाद मैंने यहाँ पे सारे घर में भी आर्ती दिखा दिया था और सारे मेंबर को भी मैंने आर्ती दिखा दिया था और यहां पर मैं सारे घर में चली गई हूँ आर्थी दिखाने के लिए फिर यहां पर हो गया है आर्थी दिखाने के लिए फिर मैं आर्थी दिखा कर आ गई हूँ वापस अपने जगा पर और यहां पर मैं थोड़ा सा धूप दिखा दे रही हूँ और फिर यहां पर पूजा हमारा complete हो गया है मैंने प्रत्ना किया, याचना किया, चमा याचना किया बस चमा याचना करने के बाद यह हमारी पूजा complete हो गई है फ्रेंड्स आपने किस तरब पूजा किया है आप commit करके मुझे जरूर बताना ये थी हमारी जन्मास्टमी की फूजा आप अपनी जन्मास्टमी की फूजा किस तरीके से किये आप जरूर बताईएगा हमारे साथ सेयर करके थैंक यू